Good morning everyone. Myself Dr. Bharat Singh Meena, Assistant Professor in Chemistry from Government College Kota. Today discuss in Chemistry of Elements of second and third transition series. इससे लास्ट लेक्चर में हमने second and third transition series के जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में डिस्कस किया था। आज हम उसी third and second and third transition series के प्रॉपर्टीज का कंपैरिजन करेंगे फर्स्ट Transition सीरीज के एलिमेंट से। तो सबसे पहले थर्ड डी समजातों या जिसे कहें फर्स्ट Transition सीरीज एलिमेंट्स की तुलना second and third transition series तत्वों के गुणों से करेंगे, जिसे हम कहें properties of second and third transition series elements in comparison to their third analogous. इसमें सबसे पहले जो हम तुलना करेंगे वो है आयोनिक रेडियाई या आयोनिक त्रिज्याएं। जैसा कि हम फर्स्ट लेसन में हमने पढ़ा था फर्स्ट Transition सीरीज, और अभी इस लेसन के अंदर हम पढ़ रहे हैं second and third transition series. तो ये हम जानते हैं कि जो फर्स्ट Transition सीरीज की परमाण्विक और आयनिक दोनों, दोनों ही त्रिज्याओं के मान सेकंड Transition सीरीज की परमाण्विक एवं आयनिक त्रिज्याओं के मान से कम होते हैं, जबकि थर्ड Transition सीरीज की परमाण्विक तथा आयनिक त्रिज्याओं के मान लगभग सेकंड Transition सीरीज की परमाण्विक एवं आयनिक त्रिज्याओं के मान के लगभग बराबर होते हैं। इसका कारण यह है कि थर्ड Transition सीरीज में, इससे जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स में हमने पढ़ा था, थर्ड Transition सीरीज में लैंथेनाइड संकुचन प्रभाव के कारण उनकी त्रिज्याओं या परमाण्विक त्रिज्याओं के मान में ज़्यादा वृद्धि नहीं हो पाती है। या हम इसको इस प्रकार से भी कहें कि फर्स्ट Transition सीरीज की त्रिज्याएं सेकंड और थर्ड Transition सीरीज की तुलना में कम होती है।
और हम ये भी जानते हैं कि इन तत्वों के गुण जैसे जैसे आयनन विभव है या विद्युत ऋणता है या डेंसिटी है, मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट है, ये जितने भी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं ये किस पर डिपेंड करते हैं? इनके आकार, सहसंयोजक त्रिज्याएं और आयनिक त्रिज्याओं पर ही निर्भर करते हैं। इसीलिए हम देखते हैं कि फर्स्ट Transition सीरीज को तो सेपरेट ही हमने स्टडी किया है, जबकि second and third transition series के एलिमेंट्स को हम एक साथ ही अध्ययन कर रहे हैं। उसका कारण है कि first and first transition series के जो हल्के तत्व होते हैं उनकी तुलना में उनके गुण second and third transition series से डिफरेंट होते हैं और सेकेंड और थर्ड Transition सीरीज के कैरेक्टर लगभग लगभग समान होते हैं, क्योंकि उनकी परमाण्विक एवं आयनिक त्रिज्याओं का मान लगभग बराबर होता है। दूसरा जो इनका तुलनात्मक गुण का अगर हम अध्ययन करें first versus second and third, तो उसमें आता है oxidation states. First transition series के आपने जितने भी एलिमेंट्स देखे, स्कैंडियम से लेके और अगर आप जिंक तक जाएंगे तो उसमें लगभग सभी तत्वों की जो ऑक्सीडेशन स्टेट्स हैं वो प्लस टू और प्लस थ्री अत्यंत इम्पोर्टेंट हैं। और इसीलिए आपने ये देखा होगा कि जो अधिक सामान्य जो आयन बनते हैं फर्स्ट Transition सीरीज के, वो M two plus and M three plus ही बनते हैं, जबकि second and third transition series में इस प्रकार के सरल आयन नहीं बनते। यहाँ इन सरल आयन के स्थान पर क्या बनते हैं? हाई ऑक्सीडेशन स्टेट में कंबाइंड रूप से ऋणायन बनते हैं जो काफ़ी स्थायी होते हैं। अतः आप कई बार ये देखते हैं कि एफ ई टू प्लस या C R chromium three plus, या ये देख रहे हैं कि एफ ई टू प्लस और C R three plus ion तो आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन आर यू टू प्लस जैसे रूथेनियम टू प्लस कहें या मोलिब्डेनम थ्री प्लस कहें, ये इस टाइप के आयन देखने को नहीं मिलते। इसके विपरीत जैसा मैंने अभी बताया था कि ये उच्च ऑक्सीकरण अवस्था में संयुक्त ऋणायन बनाते हैं। कौन से? Second and third transition series के। तो क्या देखने को मिलेगा इनके? मोलिब्डेट देखें, M O O four two minus, तो ये संयुक्त रूप से ऋणायन बना रहे हैं जो काफ़ी स्थायी है। ऐसे टंगस्टेट देखें, तो इस प्रकार के जो ऋणायन आयन है second and third transition series के साथ वो काफ़ी स्थायी होते हैं। जबकि फर्स्ट Transition सीरीज के अगर क्रोमेट देखें ऋणायन के रूप में तो ये, ये किस रूप में रहेगा, एक प्रबल ऑक्सीकारक के रूप में आपको मिलेगा। जबकि सेकंड और थर्ड के क्या थे, पर्याप्त, पर्याप्त स्थायी थे। इसी प्रकार से अगर परटेक्नेट को देखें और पररीनेट को देखें तो ये आयन भी आपको स्थायी होंगे, क्योंकि ऋणायन है और उच्च ऑक्सीकरण अवस्था में जैसा मैंने अभी बताया था सेकंड एवं थर्ड Transition सीरीज के यौगिक अधिक स्थायी होते हैं कॉम्प्लेक्स आयन के रूप में। लेकिन आपको permanganate M N O four minus ion किस रूप में मिलेगा, एक प्रबल ऑक्सीकारक के रूप में मिलेगा। इसके साथ ही एक और इन दोनों के मध्य अंतर देखने को मिलेगा। फर्स्ट Transition सीरीज के तत्वों के जो योग कॉम्प्लेक्स होंगे वो आयन के रूप में स्थायी मिलेंगे। जैसे ये आपको C R C L six three minus या हेक्साएमीन कोबाल्ट थर्ड आयन, कई स्थायी संकुल आयन देखने को मिलेंगे। जबकि सेकंड और थर्ड में इस प्रकार से कॉम्प्लेक्स के रूप में आयन नहीं मिलेंगे। और इन, इनकी ऑक्सी, उच्च ऑक्सीकरण अवस्था में स्थायी होने के पीछे जो कारण है वो क्या कारण है, जैसे सेकंड और थर्ड Transition सीरीज के हाई ऑक्सीडेशन स्टेट में देखें तो W C L six, R E F F seven, R U O four ये यौगिक हैं, ये फर्स्ट Transition सीरीज में नहीं मिलेंगे। तो इन विभिन्न ऑक्सीडेशन स्टेट्स की स्टेबिलिटी के जो रीजन है, महत्वपूर्ण रीजन है, वो अगर कोई यौगिक स्थायी अवस्था में रहेगा तो उसमें ये निम्न कैरेक्टर होना आवश्यक है। जिसमें पहला है कि एक तो वो वायु की ऑक्सीजन से ऑक्सीकृत न हो, ऑक्सीडाइज न हो, और दूसरा है वो जल वाष्प के साथ भी उसका जल अपघटन नहीं होना चाहिए। तीसरा है कमरे के सामान्य ताप पर भी उसका विघटन नहीं होना चाहिए। चौथा है कमरे के ताप पर उसका असमानुपातन नहीं होना चाहिए। और पांचवा है कमरे के ताप पर वह अपने गुणों के साथ स्थायी भी होना चाहिए। ये पांचों अगर कैरेक्टर उस किसी यौगिक के अंदर मौजूद हैं तो वो यौगिक कैसा होगा, स्थायी अवस्था में पाया जाएगा। अब हम फर्स्ट रंग, फर्स्ट Transition सीरीज के तत्वों के ऑक्साइड व हैलाइड, सेकंड Transition सीरीज के ऑक्साइड व हैलाइड और थर्ड Transition सीरीज के ऑक्साइड व हैलाइडों को अगर हम सारणी में देखेंगे तो जो आपको गहरे बोल्ड अक्षर दिखाई देंगे वो उनकी ऑक्सीडेशन स्टेट के स्थायी यौगिक हैं। जैसे फर्स्ट Transition सीरीज में देखें आपको ये स्कैंडियम से लेके फर्स्ट Transition सीरीज जिंक तक दिखाई गई है और साथ में इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट भी दिखाई है। तो इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू से स्टार्ट होके और प्लस सेवन तक आपको ऑक्सीडेशन स्टेट नंबर हैं और साथ में आपके स्कैंडियम से शुरू हो रहे हैं। तो आप ये ध्यान से देखें, आपको ये दिखाई देगा, आपको ये एम एन ओ यहाँ सी आर ओ की तुलना में अधिक बोल्ड दिखाई दे रहा है, गहरा दिखाई दे रहा है। ऐसा ही ऐसे ही C R F two, M N F two, जितने भी आपको ये बोल्ड कॉम्प्लेक्स दिखाई दे रहे हैं वो क्या होंगे, अधिक स्थायी होंगे। ठीक इसी प्रकार से अन्य भी देखें, प्लस फोर अवस्था में देखें तो यहाँ पर भी ये titanium O two, titanium F two, इस प्रकार से ये बोल्ड दिखाई दे रहे हैं। तो ये प्लस फोर ऑक्सीकरण अवस्था में स्थायी हैं। इसी प्रकार से अगर Second Transition सीरीज के तत्वों के ऑक्साइड और हम हेलाइड देखें तो यहाँ भी प्लस टू से ये स्टार्ट हो रहा है और प्लस सेवन तक इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट वेरी करती है। तो इट्रियम से लेके और कैडमियम तक हम देखेंगे तो यहाँ देखिए, आपको मैं उदाहरण के तौर पे बताता हूँ कि पैलेडियम की देखो plus two oxy oxidation state में P D O, P D F two, ये सब स्थायी ऑक्सीकरण अवस्था में बने हुए यौगिक हैं। इसी प्रकार से अगर आप रोहोडियम की देखेंगे तो ये आपको आर एच एफ थ्री दिखाई देगा प्लस थ्री ऑक्सीकरण अवस्था में। ये सब आपके कैसे हैं, स्थायी यौगिकों का निर्माण हो रहा है। यहाँ पर इसी प्रकार से अगर तृतीय संक्रमण श्रेणी के तत्वों के ऑक्साइड और हेलाइड को भी देखेंगे तो सेम वैसे ही इनकी साइड में ये दी हुई है, प्लस टू से ऑक्सीडेशन स्टेट स्टार्ट, स्टार्ट होके प्लस सेवन तक वेरी कर रही है। और ये आपके लेंथेनम से लेके थर्ड Transition सीरीज, जैसा कि हम जानते हैं कि लेंथेनम से स्टार्ट होके और कहाँ तक जा, जाती है, मरकरी तक आपको जा रही है। और यहाँ पर भी जितने भी बोल्ड ये दिखाई दे रहे हैं, चाहे ये प्लेटिनम का अपन एग्जाम्पल लें P T C L two या P T B R two, तो ये प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में प्लेटिनम के ये P T C L two, P T B R two, ये सब स्थायी यौगिक हैं। इसी प्रकार से अन्य का भी हम उदाहरण ले सकते हैं, जैसे रीनियम में देखें तो ये आपको बोल्ड दिखाई दे रहे हैं, ये भी आपके कैसे हैं, ये स्थायी यौगिक का निर्माण कर रहे हैं। या अन्य रीनियम की प्लस सेवन अवस्था में भी स्थायी यौगिक बन रहे हैं, R E two O seven, R E F two, ये भी आपका एक स्थायी यौगिक है। इसके साथ साथ ही अगर आप टेबल को ध्यान से देखें तो तीनों संक्रमण श्रेणियों में आपको इन यौगिकों में कहीं तो ये यौगिक ब्रैकेट में दिखाई देंगे, कोई कोई यौगिक को ब्रैकेट में दिखेगा, किसी के ऊपर सब सब स्क्रिप्ट के रूप में किसी के ऊपर एच दिखाई देगा, किसी के ऊपर आपको जी दिखाई देगा, या किसी के ऊपर आपको सी दिखाई देगा, या किसी के ऊपर एक्स भी होगा और किसी के ऊपर डी भी होगा। तो ये जिनके भी ऊपर इस प्रकार के सिंबल राइट हैंड के अपर साइड में सुपरस्क्रिप्ट के रूप में शो कर रखे हैं, उनका मीन्स ये होता है कि अगर कोई ब्रैकेट में है, ब्रैकेट में होने का मतलब ये होगा कि वो यौगिक कैसा होगा, अस्थायी होगा। जैसे आपको ये ब्रैकेट में मैं दिखाता हूँ, ये, ये P D two O three किस में है, ब्रैकेट में है, तो ये कैसा यौगिक है जो ब्रैकेट में दिखाई दे रहा है वो अस्थायी है। और साथ में अगर किसी के ऊपर एच लिखा हुआ है, जैसे इसी के ऊपर देख लें हम, एच लिखा हुआ है, तो ये एक तो अस्थायी है और जलयोजित ऑक्साइड भी है। इसके अलावा किसी के ऊपर आपको जी भी दिखाई देगा। जी का मतलब है कि वो यौगिक कैसी कैसी अवस्था में है, गैसीय अवस्था में है। और किसी किसी के ऊपर आपको एम एम लिखा हुआ दिखाई देगा। आप अगर इन टेबल, तीनों टेबलों को ध्यान से देखेंगे तो इन यौगिकों के राइट हैंड की तरफ ऊपर की साइड सुपरस्क्रिप्ट के रूप में ये छोटे-छोटे जो सिंबल्स आपको दिखाई दे रहे हैं, इन सब के मीन्स होते हैं। जैसे एम को देखेंगे, किसी के ऊपर एम लिखा हुआ है तो उसका मतलब है कि यौगिक में धातु धातु बंध है या मेटल मेटल बॉन्ड है। इसी प्रकार से किसी के ऊपर सी होगा तो उसका मतलब होगा कि वो यौगिक किस फॉर्म में है, क्लस्टर फॉर्म में, एक गुच्छक के रूप में यौगिक है। और अगर एक्स अगर किसी के ऊपर लिखा हुआ है तो वो कैसा ऑक्साइड बनाता है, मिश्रित ऑक्साइड बनाता है। और अगर डी लिखा हुआ है तो इसका अर्थ ये होता है कि वे असमानुपातन है। असमानुपातन के बारे में मैंने लास्ट लेक्चर में भी, लास्ट लेसन में भी बताया था कि वो अपने से कम और ज़्यादा ऑक्सीकरण अवस्थाएं भी शो करते हैं। तो इन टेबलों को ध्यान से देखने पर आपको ये आसानी से समझ में आ गया होगा कि एक तो जितने भी आपको बोल्ड यौगिक तीनों ट्रांजिशन सीरीज की टेबल में दिखाई दिए वो सारे के सारे स्थायी हैं, सारे के सारे स्थायी यौगिक हैं। और उन स्थायी यौगिकों में भी अगर आपको स्थायी के साथ साथ अन्य जो यौगिक दिखाई दे रहे हैं, जिनमें किसी में ब्रैकेट लगाया हुआ है, किसी में सुपरस्क्रिप्ट के रूप में एच या जी या एम या सी या एक्स या डी से सिंबल सिंबलिंग की हुई है, तो उनका भी मैंने अभी मीन्स बताया था, उन सबके मीन्स होते हैं। इसके अलावा भी अगर हम इन तीनों टेबल्स को देखें तो आपको ये देखने में आएगा कि इन तीनों संक्रमण श्रेणियों की जो ऑक्सीकरण अवस्थाएं, यदि हम ग्रुप वाइज देखें तो हम देखेंगे एक ग्रुप में नीचे जाने पर जो हाई ऑक्सीकरण स्टेट है उसकी स्टेबिलिटी बढ़ती जाएगी, जबकि लो ऑक्सीडेशन स्टेट की स्टेबिलिटी घटती जाएगी। अगर हम इस एग्जाम्पल को फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज के वेनेडियम से देखें तो आपको ये समझ में आएगा, ये बेने, बेनेडियम है। बेनेडियम की प्लस थ्री ऑक्सीकरण अवस्था आपको स्थायी है। और अगर जैसा मैंने कहा कि अगर ग्रुप वाइज देखें तो बेनेडियम के बाद अगर आप दूसरे सीरीज, इससे नेक्स्ट सीरीज का, जैसे थर्ड सीरीज का अगर हम टेंटेलम लें तो टेंटेलम की प्लस फाइव ऑक्सीकरण अवस्था अधिक स्थायी हो जाएगी, क्योंकि जैसे ही ग्रुप में चले तो फर्स्ट Transition सीरीज का बेनेडियम ऊपर था तो प्लस थ्री ऑक्सीकरण अवस्था अधिक स्थायी है, लेकिन वर्ग में जैसे ही नीचे गए तो टेंटेलम और नीचे आ गया से, और नीचे आने के कारण उसकी, जैसा मैंने अभी बताया था कि नीचे जाने पर उच्च ऑक्सीकरण अवस्था स्थायी होती है, तो टेंटेलियम की, टेंटेलम की प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट भी अधिक स्थायी होगी। इसी प्रकार से अन्य उदाहरण भी हम ले सकते हैं, जैसे क्रोमियम लें फर्स्ट Transition सीरीज का, तो वहाँ पर उसकी प्लस थ्री ऑक्सीकरण अवस्था अधिक स्थायी होगी। और अगर थर्ड Transition सीरीज का, क्योंकि ग्रुप वाइज चले, तो टंगस्टन, टंगस्टन जिसे डब्ल्यू से शो करते हैं, प्लस सिक्स ऑक्सीकरण अवस्था स्थायी होगी। और मैंगनीज की देख रहे हैं कि मैंगनीज फर्स्ट Transition सीरीज का उसकी प्लस टू ऑक्सीकरण अवस्था अधिक स्थायी होती है, लेकिन ग्रुप में नीचे जाएंगे तो रीनियम की प्लस सेवन भी आपको ऑक्सीकरण अवस्था स्थायी दिखाई देगी। जैसे देखिए रीनियम का plus seven R E F seven, तो इसकी प्लस ऑक्सीकरण सेवन भी अधिक स्थायी होगी। इसका कारण क्या है कि जैसे ही हम वर्ग में ऊपर से नीचे जाएंगे तो क्या होगा, हम जानते हैं ये भली भांति कि इनके परमाणुवीय आकार में वृद्धि होगी, और जब परमाणुवीय आकार में वृद्धि होगी तो क्या होगा, हाई ऑक्सीडेशन स्टेट की स्टेबिलिटी बढ़ जाती है। इसी प्रकार से अगर हम अन्य का देखें, जैसे अन्य एक एग्जाम, अन्य एक और कैरेक्टर का इनका फर्स्ट और थर्ड का कंपैरिजन करें तो उसमें आता है संकुल या कॉम्प्लेक्स। हम ये भली भांति जानते हैं कि लगभग सभी transition elements coordination number six से अष्टफलकीय संकुल तो लगभग लगभग सभी बनाते हैं, लेकिन कोऑर्डिनेशन नंबर फोर जिससे टेट्राहेड्रल और स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स बनते हैं वो कम देखने को मिलते हैं। लेकिन आ-, इसके साथ ही आपको सेकंड और थर्ड Transition सीरीज के जो प्रारंभिक एलिमेंट्स हैं उनमें कोऑर्डिनेशन नंबर सेवन और एट वाले कॉम्प्लेक्स भी देखने को मिलेंगे। इस, इन सभी का हम किसके आधार पर व्याख्या कर सकते हैं? क्रिस्टल फील्ड थ्योरी या क्रिस्टल क्षेत्र सिद्धांत के आधार पर, चाहे टेट्राहेड्रल हो, चाहे ऑक्टाहेड्रल हो, चाहे स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स हो, ये किस प्रकार से बनते हैं, उनके कलर, उनके मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज, इन सब की हम किसके आधार पर एक्सप्लेनेशन कर सकते हैं? सीएफटी के आधार पर। जैसा हमने इससे लास्ट लेक्चर में पढ़ा था, एक तो क्या पढ़ा था हमने? टेट्राहेड्रल, और दूसरा पढ़ा था ऑक्टाहेड्रल की हमने व्याख्या की थी। स्क्वायर प्लेनर तो केवल परिस्थितियों बस ही बनता है, बाकी वहाँ पर भी ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स बनने का ही प्रयास होता है, लेकिन जब वो नहीं बन पाता है तो क्या बनता है? स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स का निर्माण होता है। अब हम उदाहरण के तौर पर लें, किसी मेटल आयन का अगर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना है, एट है, तो संकुल निर्माण के लिए लिगेंड चाहे किसी प्रकार का हो, स्ट्रॉन्ग लिगेंड हो या वीक लिगेंड हो, हम डी डी इलेक्ट्रॉनों में जो इलेक्ट्रॉन का डिस्ट्रीब्यूशन होगा तो किस प्रकार से होगा? छः इलेक्ट्रॉन तो किसमें जाएंगे? टी टू जी में। ये यहाँ पर डी एट अगर किसी के पास इलेक्ट्रॉन है तो यहाँ पर इस प्रकार से इलेक्ट्रॉनों का विभाजन हुआ, छः इलेक्ट्रॉन तो टी टू जी में चले गए और remaining two electron E G orbitals में चले जाए चले जाते हैं। यदि लिगेंड दुर्बल हो, उदाहरण के तौर पर जैसे हम देखें हेक्सा एक्वा निकिल सेकंड या लें हेक्सा एमीन निकिल सेकंड, तो अष्टफलकीय या ऑक्टाहेड्रल क्षेत्र में इलेक्ट्रॉनों की जो सिमेट्रिकल अरेंजमेंट होगा वो किस प्रकार से होगा? अगर दुर्बल लिगेंड है तो यहाँ पर देख रहे हैं आठ इलेक्ट्रॉन में से छः इलेक्ट्रॉन तो टी टू जी में चले गए, क्योंकि डी इलेक्ट्रॉन का जो स्प्लिटिंग हुई उसमें लोअर एनर्जी वाले तो टी टू जी ऑर्बिटल्स हैं और हायर एनर्जी वाले ई जी ऑर्बिटल्स हैं, तो छः इलेक्ट्रॉन तो टी टू जी में और remaining two electron E G orbital में डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं। अब हम देखें कि अगर कोई प्रबल और भी प्रबल लिगेंड है तो प्रबल लिगेंड में क्या होगा कि यहाँ पर जो डी ऑर्बिटल्स की दुर्बल लिगेंड में स्प्लिटिंग हुई थी टी टू जी और ई जी ऑर्बिटल के रूप में, प्रबल लिगेंड आते ही जो ई जी ऑर्बिटल के दो डी ऑर्बिटल्स हैं उसमें एक तो आता है D X square minus Y square और दूसरा आता है डी जेड स्क्वायर। तो चूंकि हम जानते हैं कि जो डी जेड स्क्वायर है उसके उससे ओवरलैपिंग के लिए कितने लिगेंड आएंगे, दो लिगेंड आएंगे और उन दो लिगेंडों से उसका रिपल्सन होगा। और D X square minus Y square में कितने लिगेंड आएंगे, चार लिगेंड आएंगे।
चार चार होने के कारण अयुग्मित इलेक्ट्रॉन चार लिगेंडों द्वारा प्रतिकर्षित होंगे, तो उसका प्रतिकर्षण ज़्यादा होगा। तो D X square minus Z square तो क्या हो जाएगा, अपर एनर्जी में चला जाएगा, और जबकि D Z square lower energy में आ जाएगा। तो इन दोनों के मध्य की जो एनर्जी, एनर्जी है, आवश्यक ऊर्जा, इनका ऊर्जा का मान युग्मन के लिए आवश्यक ऊर्जा से अधिक हो जाता है। तो इससे कैसी व्यवस्था हो जाएगी, इलेक्ट्रॉन ऐसी व्यवस्था ग्रहण करेंगे जिसमें इलेक्ट्रॉन युग्मित होकर डी जेड स्क्वायर कक्षक में चले जाएंगे और D X square minus Z square कक्षक रिक्त हो जाएगा। ये किस सिचुएशन होगा, जब आपका लिगेंड स्ट्रांग हो, और इस स्ट्रांग लिगेंड के कारण ही यहाँ पर किस प्रकार का, जैसे ये प्रबल आप देख रहे हैं, प्रबल अष्टफलकीय क्षेत्र में डी एट इलेक्ट्रॉन का विन्यास देखा, तो यहाँ पर क्या हुआ, पहले तो टी टू जी और ई जी में विभाजित हुए, लेकिन प्रबल लिगेंड होने के कारण D X square minus Y square and D Z square orbitals के मध्य भी लिगेंड की स्प्लिटिंग के कारण क्या हो जाएगा, डी जेड स्क्वायर कक्षक डी जेड स्क्वायर कक्षक तो लोअर एनर्जी में चला जाएगा क्योंकि केवल टू लिगेंड से रिपल्सन हुआ, जबकि D X square minus Y square और अपर चला जाएगा क्योंकि यहाँ पर फोर लिगेंड के कारण प्रतिकर्षित या रिपल्सन होता है, जिससे ये, ये D X square minus Y square तो वैकेंट हो जाएगा और ये डी जेड स्क्वायर युग्मित हो जाएगा। और इस प्रकार से यहाँ ऑक्टाहेड्रल के स्थान पर किसका निर्माण हो जाएगा, वर्ग समतलीय संकुल का या स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स का निर्माण हो जाता है और डी एस पी टू संकरण इसमें पाया जाता है। Thank you.